सभी का खून शामिल यहाँ की मिट्टी में, सभी का खून शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है। सेशन कोर्ट से ही अपील को एडमिट करा के वहाँ से एक्यूटल हो जाते हैं, बरी हो जाते हैं, या उन्हें अहमदाबाद हाई कोर्ट जाना पड़ता है या क्या करना पड़ता है, वो तो वक्त की तह में है, वो तो लीगल ओपिनियन अलग चीज़ है, वो आएगी, समय पे आएगी। राजीव गांधी जो कि Rahul Gandhi के पिता हैं, राजीव गांधी ने अटल जी से मिले और उनको अपने सरकारी खर्चे पर अमेरिका घुटनों का इलाज कराने के लिए भेजा था। ये वो विपक्ष और वो सत्ता, वो जमाना अलग था जब अटल जी ने भी विपक्ष में रहते हुए जब पाकिस्तान हमला हो रहा था तो इंदिरा जी के लिए कहा कि हमारी दुर्गा है। फ्रॉड के केस में मोदी जुड़े हुए हैं। देखिए, कोई जाति गलत नहीं होती है, कोई क्षेत्र गलत नहीं होता है, कोई भाषा गलत नहीं होती है, कोई संप्रदाय गलत नहीं होता है, लेकिन Rahul Gandhi जी सारे समाज को लेके चले हैं, सब धर्मों को लेके चले हैं, सब जातियों को लेके चले हैं, सब चीज़ों को लेके समय समय पर चले हैं। वही कर्नाटक के नेता जो कांग्रेस में होते हैं वो भारतीय जनता पार्टी में आते हैं तो वो अच्छे हो जाते हैं। इसका क्या मतलब? कोई भारतीय जनता पार्टी ऐसी वैतरणी तो नहीं है कि उसमें गंगा में डुबकी लगाओ और आप सही हो जाएंगे। जो काम उन्होंने बाद में किया वो उसी दिन करना चाहिए था। मैं तो यही कहूँगा कि लीगल टीम कमज़ोर थी, जो काम उन्होंने बाद में किया वो पहले ही कर लेते उसी समय, तो राजीव गांधी, Rahul Gandhi की सॉरी Rahul Gandhi की सदस्यता भी बची रहती, कोठी भी बची रहती, वायनाड का ऑफिस भी बचा रहता, बिजली का कनेक्शन भी रिस्टोर नहीं कराना पड़ता।
नमस्कार, मैं आपके साथ औरंगजेब चौधरी फिलहाल मैं मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट में। हमारे साथ बातचीत करने के लिए जाने माने वकील एपी सिंह हमारे साथ मौजूद हैं। जिस तरीके से Rahul Gandhi का पूरा मामला, दो साल की सजा और संसद जो है रद्द कर दी गई, उसी पे हम बातचीत करेंगे। सर, फैसला आने वाला है, किस तरीके से देख रहे हैं?
नहीं, अच्छी बात है, जो काम उन्होंने बाद में किया वो उसी दिन करना चाहिए था। मैं तो यही कहूँगा कि लीगल टीम कमज़ोर थी, जो काम उन्होंने बाद में किया वो पहले ही कर लेते उसी समय, तो राजीव गांधी, Rahul Gandhi की सॉरी Rahul Gandhi की सदस्यता भी बची रहती, कोठी भी बची रहती, वायनाड का ऑफिस भी बचा रहता, बिजली का कनेक्शन भी रिस्टोर नहीं कराना पड़ता, वो भी बचा रहता। वो टीम, लीगल टीम कमज़ोर थी जिसकी वजह से, क्योंकि देखिए हमारे भारत का संविधान और सीआरपीसी बड़ी क्लियर है, बहुत बड़ी साफ दृष्टि से है। वो साफ कहती है कि जब कन्विक्ट होता है व्यक्ति तो तुरंत सर्टिफाइड ऑर्डर कॉपी उसके हाथ में दी जाती है, जिससे उसे लेना ना पड़े, तुरंत सर्टिफाइड कॉपी हैंडओवर कर देते हैं उसको। अगर आप में क्षमता थी, आपको अप्रहेंशन थी, तो तुरंत उसकी अपील तैयार होनी चाहिए थी Rahul Gandhi की, और अपील फाइल होती, तुरंत सुनवाई होती, अगले दिन जाती, तो आप ये कह सकते थे। तो यहाँ की जो लोकसभा स्पीकर हैं आदरणीय, उन्हें ये मिलता कि अपील पेंडिंग है, अपील फाइल है। अब अपील पेंडिंग नहीं थी, अपील फाइल नहीं थी, तो उनके लिए एक आसरा मिल गया, एक रास्ता मिल
नहीं, इतनी जल्दी फैसला सुनाना, फिर उसके बाद जो है आवाज़ खाली कराने का नोटिस कर दे, दे देना।
देखिए, सत्ता पक्ष तो है, जो सत्ता में है वो विपक्ष को कैसे करेगा, विपक्ष को सराहेगा क्या? वो जमाने साहब भारत में अब लद गए। जब अटल बिहारी वाजपेयी जैसे प्रधानमंत्री होते ने बनने से पहले जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और अटल बिहारी वाजपेयी के घुटनों में दर्द हुआ और उनको इलाज के लिए बाहर जरूरत पड़ी, यहाँ इलाज नहीं हो पा रहा था, तो इसी देश के प्रधानमंत्री राजीव गांधी, जो कि Rahul Gandhi के पिता हैं, राजीव गांधी ने अटल जी से मिले और उनको अपने सरकारी खर्चे पर अमेरिका घुटनों का इलाज कराने के लिए भेजा था। ये वो विपक्ष और वो सत्ता, वो जमाना अलग था जब अटल जी ने भी विपक्ष में रहते हुए जब पाकिस्तान हमला हो रहा था तो इंदिरा जी के लिए कहा कि हमारी दुर्गा है। वो तो लद गए। अब तो बदले की भावना भी होगी, आरोप प्रत्यारोप भी होंगे पूरी तरह से जहां जैसा मगर अरे क्यों नहीं होगी साहब, क्यों नहीं होगी?
आपको लगता है बदले की भावना है? हाँ।
हाँ। एक तरफ लोग कहते हैं मोदी की कब्र खोदो, एक तरफ कहते हैं मोदी का ये कर दो, मोदी कब मरेगा, मोदी गाली प्रूफ हो गया, देश के प्रधानमंत्री कहना पड़ रहा मैं तो गाली प्रूफ हूँ।
हाँ।
तो ये उनके लिए भी गलत है कि देश के लोग इतनी गालियां क्यों दे रहे हैं उन्हें, और देश की जनता के लिए भी गलत है देश के प्रधानमंत्री को इतनी गालियां क्यों दे रहे हो।
लेकिन बीजेपी तो कह रही है ना कि सीधे सीधे मोदी समाज का अपमान किया है, मोदी को सीधा चोर बोला है।
बिल्कुल नहीं, ये कोई मोदी समाज का अपमान नहीं है। कांग्रेस ने ओबीसी समाज, मोदी समाज, दलित समाज, एसटी समाज, सवर्ण समाज, सबका कांग्रेस ने सम्मान किया था, कर रही है। और लोकतंत्र में रहने के लिए, विपक्ष में सत्ता में रहने के लिए आपको सभी धर्म, क्षेत्र, भाषा और संप्रदाय के लोगों को लेकर चलना पड़ेगा, तभी आप मुख्य विपक्षी रह पाएंगे या सत्ता की तरफ देखने का सपना देख पाएंगे।
लेकिन जिस तरह का बयान था Rahul Gandhi का 2019 में, उन्होंने बोला कि ये सारे मोदी जो हैं, मोदी ही चोर के होते हैं। आपको नहीं लगता कि इस तरह के बयानबाजी करना गलत है?
नहीं, उन्होंने मोदी जाति के लिए नहीं बोला, उन्होंने जो मोदी नीरव मोदी के लिए बोला, उन्होंने नीरव मोदी के लिए जितने फ्रॉड के केस में मोदी जुड़े हुए हैं।
हाँ। उन्होंने बोला कि जो हाँ।
देखिए, कोई जाति गलत नहीं होती है, कोई क्षेत्र गलत नहीं होता है, कोई भाषा गलत नहीं होती है, कोई संप्रदाय गलत नहीं होता है, कोई रंग रूप गलत नहीं होता है, लेकिन सब जातियों में, सब क्षेत्रों में, सब भाषाओं में, सब संप्रदायों में गलत लोग हैं, गलत भी है वहाँ। तो गलत गलत होता है, अपराधी अपराधी होता है, डिफॉल्टर डिफॉल्टर होता है, चीटर चीटर होता है। उसको जाति, क्षेत्र, भाषा, संप्रदाय से नहीं जोड़ सकते, बिल्कुल नहीं जोड़ सकते और जोड़ना नहीं चाहिए। कांग्रेस ने, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने कितने ओबीसी समाज के लोगों को केंद्रीय मंत्री बनाया, मोदी जी ने भी बनाया। मोदी जी ने तो छियालीस मंत्री बनाए ओबीसी समाज के। खुद देश का प्रधानमंत्री ओबीसी समाज से है, देश की महामहिम राष्ट्रपति शेड्यूल ट्राइब जाति से हैं, उड़ीसा से हैं। पिछले राष्ट्रपति देश के महामहिम रामनाथ कोविंद जी दलित समाज से थे, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल राजपूत समाज से थी, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी ब्राह्मण समाज से थे।
तो सभी समाजों का, सभी का खून शामिल यहाँ की मिट्टी में, सभी का खून शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है।
हम्म लेकिन वो तो कहते हैं कि कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस ने है जाति का अपमान करते हैं और जिस तरीके से लगातार Rahul Gandhi पे भी अपमान के बात की
आप क्या आशा करते हैं मोदी जी Rahul Gandhi की तारीफ करें, उनकी कसीदे पढ़ें, मोदी जी राहुल की तारीफ में कविता बनाएं, वो कविता सदन में बोलें, वो तो नहीं बोलेंगे साहब, वो वो तो अपने आरएसएस के लिए बोलेंगे, हिंदुत्व के लिए बोलेंगे, वो तो उनका मुद्दा है, उनका एजेंडा है, उसके लिए बोलेंगे, अपने एजेंडे पर ही तो रहेंगे। वो कैसे हट पाएंगे? वो नहीं हटेंगे, हटना भी नहीं चाहिए उन्हें। लेकिन Rahul Gandhi जी सारे समाज को लेके चले हैं, सब धर्मों को लेके चले हैं, सब जातियों को लेके चले हैं, सब चीज़ों को लेके समय समय पर चले हैं। त्यागी, तपस्वी, बलिदानी परिवार से हैं Rahul Gandhi. उनके त्याग को, उनकी त्याग के परिवार को, राजीव गांधी की नृशंस हत्या को, इंदिरा जी की नृशंस हत्या को ये देश भुला नहीं सकता है। वो देश की ऐसी प्रधानमंत्री रही जिन्होंने कहा कि मेरे देश का एक एक कतरा, मेरे खून का एक एक कतरा, मेरे खून का एक एक कतरा इस देश की एकता, अखंडता को मजबूती देगा। ये उनके आखिरी वाक्य थे।
लेकिन जिस कांग्रेस की आप बात कर रहे हैं वही कांग्रेस को बीजेपी कहती है कि इसने देश को लूटा है सत्तर साल, हम तो 2014 के बाद से सारी चीज़ों को सही कर रहे हैं।
नहीं तो चौदह से पहले देश नहीं चल रहा था, चौदह से पहले सुप्रीम कोर्ट नहीं थी, चौदह से पहले राष्ट्रपति भवन नहीं था, एम्स नहीं था, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी नहीं थी, दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं थी, हावड़ा ब्रिज नहीं था, इंडिया गेट नहीं था, लखनऊ यूनिवर्सिटी नहीं थी, रोहतक यूनिवर्सिटी नहीं थी, अस्पताल नहीं थे, लोग नहीं थे, जिंदा नहीं थे, मोदी जी नहीं थे, कि देश में विपक्ष नहीं था, सत्ता नहीं थी, सब कुछ था। अब वो क्या क्यों कहेंगे?
लेकिन ऐसा बीजेपी कहती है ना असली विकास चौदह चौदह के बाद असली विकास हुआ है।
वो तो यही कहेंगे। अरे साहब, अपने बेटे को सब लोग सुंदर कहते हैं, कहते ना, तो फिर अपने को तो सब कहेंगे अच्छा, मेरा अच्छा है, मेरा घर अच्छा, मेरी गाड़ी अच्छी, मेरे कपड़े अच्छे, मेरा फ़ोन अच्छा, मेरा सब कुछ अच्छा है, सब अपनी पार्टी अच्छी है, मेरे पार्टी के लोग अच्छे हैं। जब वही कांग्रेस के लोग, मैं बड़ी बात कह रहा हूँ, जब वही माधवराव सिंधिया कांग्रेस के भाजपा में आते हैं तो वो अच्छे हो जाते हैं। वही जितिन प्रसाद जितेंद्र जी के सुपुत्र कांग्रेस से भारतीय जनता पार्टी में आते हैं तो वो अच्छे हो जाते हैं। वही कर्नाटक के नेता जो कांग्रेस में होते हैं वो भारतीय जनता पार्टी में आते हैं तो वो अच्छे हो जाते हैं। इसका क्या मतलब? कोई भारतीय जनता पार्टी ऐसी वैतरणी तो नहीं है कि उसमें गंगा में डुबकी लगाओ और आप सही हो जाएंगे। पार्टी है, राजनीतिक दल की पार्टी है, अपना व्यक्तित्व है। उन्होंने दो सीटों से 200 पे आए हैं, दो सीटों से 200 पे आए हैं। राम मंदिर मुद्दा उनका रहा, आडवाणी जी की यात्रा रही, मेहनत रही है। अब आडवाणी जी भी बुजुर्ग,
अब तो कह रहे हैं ना 2000, अमित शाह कह रहे हैं 2050 तक बीजेपी कहीं नहीं जाएगी लगातार।
तो गृह मंत्री जी कह रहे हैं तो कुछ तो वजन होगा बात में, कुछ कुछ तो चाणक्य हैं कहा जाता है।
चाणक्य कहा जाता है उनको।
तो निश्चित तौर पर विपक्ष को एक होना चाहिए, लेकिन गडकरी जी ये भी कह चुके हैं कि विपक्ष मजबूत होना चाहिए, कांग्रेस के लोगों को अपना एनालिसिस करना चाहिए। अगर जब कांग्रेस के लोग एनालिसिस करेंगे, अपनी पार्टी के लिए मजबूती करेंगे, तभी विपक्ष मजबूत होगा। सत्ता और विपक्ष, सदैव विपक्ष उस प्रेशर कुकर की तरह काम करता है जैसे प्रेशर कुकर में सेफ्टी वाल्व होता है, सेफ्टी वाल्व की तरह विपक्ष होता है। जब भी कुकर फटने को होगा तो सेफ्टी वाल्व हट जाएगा। सूरज की रोशनी की तरह होता है विपक्ष।
चलिए, आखिर में क्या लग रहा है कि जो Rahul Gandhi की संसद है वो वापिस होगी?
नहीं, वापस होगी वो तो उनकी लीगल टीम किस तरह से अपील करती है, क्या क्या उन्होंने लीगल में किया है, क्या ग्राउंड ली है, कितनी अच्छी लगाई है, वो सेशन कोर्ट से ही अपील को एडमिट करा के वहाँ से एक्यूटल हो जाते हैं, बरी हो जाते हैं, या उन्हें अहमदाबाद हाई कोर्ट जाना पड़ता है या क्या करना पड़ता है, वो तो वक्त की तह में है, वो तो लीगल ओपिनियन अलग चीज़ है, वो आएगी, समय पे आएगी। लेकिन निश्चित तौर पर Rahul Gandhi ने जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा की, देश को जोड़ने का काम किया, जो यात्रा की, देश जुड़ा नहीं जुड़ा मुझे नहीं पता, मैं कोई गृह मंत्री नहीं हूँ और विपक्षी दल नहीं हूँ, किसी पार्टी में नहीं हूँ, लेकिन लोगों के साथ Rahul Gandhi जुड़े तो लोग भी Rahul Gandhi के साथ भारी मात्रा में जुड़े, उनका साथ दिया, उनका सहयोग दिया। एक मुख्य विपक्षी के रूप में Rahul Gandhi आगे बढ़े और और आगे बढ़े, ऐसा होना चाहिए विपक्ष को। सत्ता में भी तभी है जब विपक्ष मजबूत रहे, तभी उनको कहते ना, निंदक नियरे राखी आंगन कुटी छवाए। ये कहावत है कि निंदक जो है उसको अपने आंगन में रखो, उसको कुटी छबाओ, उसका मकान बनवाओ, उसको खिलाओ पिलाओ। जब भी कोई बात आप पे आने से होगी तो वो आलोचना पहले आपकी कर देगा, आप अपने में सुधार ले आइए, आप अपने में बदलाव ले आइए, आप अपने में परिवर्तन लाइए, आप महान हो जाएंगे, निखर जाएंगे। कोई तो आदमी निखर जाता है जब उस पर आपत्ति पड़ती है, कोई बिखर जाता है, लेकिन कोई निखर जाता है। Rahul Gandhi इस सूरत प्रकरण से और भारत जोड़ो यात्रा से निखरे हैं, निश्चित तौर पर उनका भविष्य आगे भी बढ़ेगा।